Hi guys, welcome back to my channel. ये है 22 इयर्स एक मेल पर्सन का हैंड। तो उनके पापा ने मुझे इनका हैंड भेजा है। उन्होंने अपना एनालिसिस मुझसे करवाया था। अभी पिछली वीडियो में मैंने उनका हैंड का एनालिसिस किया है। तो अब उन्होंने अपने बेटे का हाथ भेजा है मुझे, तो इनके हाथ का एनालिसिस करेंगे। अगर आपको करेक्ट पामिस्ट्री सीखनी है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको भी अपना हाथ मुझसे analyse करवाना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहाँ पे मैंने अपना ईमेल एड्रेस और फ़ी बताई हुई है। तो आप मेल मुझे मेल कर सकते हैं। फ़ी पे करने के बाद ही आपको मैं अपना व्हाट्सएप नंबर दूंगी, जहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस और अपने हैंड के इमेजेस मुझे भेज सकते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं, इनका जो हैंड है वो कम्प्लीटली स्क्वायरिश है। तो ये वही वाले काम में सक्सेस हासिल करेंगे लाइफ में जिनमें इनको फील्ड वर्क करना पड़े, फिजिकल लेबर देनी पड़े, ठीक है। तो ऐसे वाले अगर ये काम करते हैं तो फिर उसमें इनको सक्सेस मिल सकती है। और इनका जो thumb है वो काफ़ी अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है। तो ऐसे लोग अपने नीचे काफ़ी बड़ी टीम को लीड कर सकते हैं। दस से पंद्रह लोगों को ये आ, मतलब लीडरशिप दे सकते हैं, काम करवा सकते हैं। और ये इनका जो नेचर रहेगा वो थोड़ा सा इस तरह का रहेगा कि ये डोमिनेट करके लोगों से काम करवाना ज़्यादा पसंद करेंगे। जैसे बहुत ही ज़्यादा प्यार से अच्छे से बात करके जैसे काम करवाना, दूसरे को रिस्पेक्ट देके, वैसे वाला नहीं है। मतलब इनका नेचर ही ऐसा रहता है ऐसे हाथ के लोगों का कि वो डोमिनेट करके ही दूसरे से काम करवाना पसंद करते हैं और घर में भी ये अपना डोमिनेंस दिखाते हैं। तो इस तरह का इनका नेचर है। thumb इनका स्ट्रॉन्ग है, कोई भी इनके मतलब इनका फ़ायदा उठा ले या फिर इनसे धोखा कर ले, इस तरह का ये नहीं बर्दाश्त करते हैं। दूसरे से कैसे अपना पैसा निकलवाना है वो इनको अच्छे से पता है। मतलब ये चीज़, ये क्वालिटी इनके अंदर रहेगी। thumb के बीच में जो आई फॉर्मेशन रहती है वो नहीं है। यहाँ पे एक दो पैरेलल लाइन है जो ठीक है, अच्छी मानी जाती हैं। ऐसे लोग बैंक बैलेंस बना लेते हैं और पैसे वैसे जोड़ भी लेते हैं। वैसे ये बहुत बढ़िया साइन नहीं माना जाता है, खर्चे वगैरह ऐसे लोग करते रहते हैं, लेकिन फिर भी कुछ हद तक ठीक है, बहुत ज़्यादा बढ़िया नहीं है। जैसे आई फॉर्मेशन बनेगी तो वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मानी जाएगी, बट ये पैरेलल लाइंस हैं, चलो ये भी ठीक है, लेकिन बहुत बढ़िया मैं नहीं बोलूँगी इसको, मतलब पैसे वैसे इतने ज़्यादा नहीं जोड़ पाएंगे ये। उसके बाद इनकी फिंगर्स को देखते हैं तो फिंगर्स इनकी ठीक हैं और जुपिटर और सन फिंगर दोनों इक्वल हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट करना नहीं पसंद करेंगे। इनको हमेशा कैलकुलेटिव रिस्क लेना ही पसंद आएगा। जहां इनको लगेगा कि हाँ यहाँ पे मैं सेफ़ हूँ, वहाँ पे ही ये रिस्क लेना पसंद करेंगे पैसे के मामले में। मर्करी फिंगर इनकी अच्छी लंबी लेंथ लिए हुए है, तो ये काफ़ी ज़्यादा फ्रैंक नेचर के हैं, दूसरे से अच्छे से बात कर पाते हैं। पब्लिक स्पीकिंग हो या बड़ी अथॉरिटी के लोगों से बात करनी हो, इनको अच्छे से ये चीज़ करना आती है।
मरकरी माउंट जो है इनका, तो ये भी बढ़िया है। वैसे इनके पापा ने यही पूछा है कि इनका बिजनेस वगैरह क्या इनको करवाना चाहिए, जॉब करवानी चाहिए कि बिजनेस, यही सब इन्होंने पूछा है और ओवरऑल हैंड की एनालिसिस करने को बोला है, तो वो मैं करूँगी। तो इसके बाद इनका जो मरकरी माउंट है, अभी फ़िलहाल 22 साल उम्र है, सिर्फ बहुत छोटी एज है, तो अभी आ, मतलब पॉसिबिलिटी रहती है कि सारी लाइंस नहीं आती हैं हाथ में। और इनका हाथ जो है वो है भी इस तरह का कि इनके हाथ पे छोटी सी भी अगर हम इंप्रेशन भी देखेंगे लाइन का तो वो भी काफ़ी बड़ी इंडिकेशन देगी। अभी फ़िलहाल मरकरी पे ये छोटी छोटी सी लाइन्स है, काफ़ी बारीक है, तो लिक्विड मनी रहेगी इनके पास, जो भी ज़रूरत की चीज़ें लेने के लिए जो पैसा चाहिए होता है वो उनके पास रहेगा। तो इस तरह का देख सकते हैं हम। और मरकरी भी इनका ठीक ठीक है, मरकरी फिंगर भी लंबी थी तो मरकरी माउंट इनका ठीक है। मरकरी लाइन हमको हल्की सी एक ऐसे दिखती उठती दिख रही है, जो कि दिखा रही है कि मरकरी इनका अच्छा है, बिजनेस की सेंस इनमें रहेगी, बिजनेस कैसे करना है कैसे नहीं करना है वो चीज़ें इनको पता रहेंगी। बड़ी जैसे जैसे एज, एज बढ़ती जाएगी ये क्वालिटीज़ और ज़्यादा आती जाएंगी इनके अंदर। और उसके बाद अकाउंट्स में ऐसे लोगों की अच्छी नॉलेज रहती है, पैसे वैसे की जो मैनेजमेंट है वो ऐसे लोग अच्छे से कर पाते हैं। तो यहाँ पे एक मैं देख रही हूँ ये लूप है, ये मतलब आपके सेंस ऑफ ह्यूमर को अच्छा बढ़ा देता है। ऐसे लोग मजाक वगैरह बहुत अच्छे से कर पाते हैं, उनका सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत ही अच्छा होता है। तो ये उस तरह से नहीं माना जाता है, फाइनेंस के मामले में कोई हेल्प नहीं करता है, ये सिर्फ एक नेचर दिखाता है। उसके बाद इनका जो सन है, सन की फिंगर इनकी ठीक थी, अच्छी थी, और लेकिन सन लाइन इनकी सिर्फ इतनी सी ही है। तो सन इनका ज़्यादा तभी एक्टिव होगा जब इनकी एज 50 से अबव हो जाएगी। उससे पहले इतना ज़्यादा मुझे कुछ भी दिख नहीं रहा है, इतना कोई ख़ास बढ़िया। और सन माउंट भी इनका ठीक ठीक है। अभी फ़िलहाल ये इनके अंदर थोड़ी कॉन्फिडेंस की कमी लग रही है मुझे, क्योंकि एज छोटी है, ऐसे इतनी एज के बच्चों में होती है ये प्रॉब्लम। लेकिन आने वाले टाइम पे जैसे इनकी जब एज होगी 28, 30 या 40 तक पहुँचेंगे तब इनके हाथ में चेंजेस आ जाएंगी ज़रूर। 40 तक की एज में काफ़ी हाथ जो ज़्यादातर हाथ डेवलप्ड हो गया होता है, तो उस टाइम पे हो सकता है उस टाइम के आते आते चेंजेस आ जाएं। हो सकता है 25 साल में भी आ जाएं, हो सकता है तीस से तीस में भी आ जाएं। तो अभी फ़िलहाल सन इतना ज़्यादा इनका उभरा हुआ नहीं लग रहा है मुझे, तो वो चीज़ रहेगी। अभी ये जो भी काम करेंगे उन, उसमें इनको रिकॉग्निशन मिलना, रिस्पेक्ट मिलना, इन सब चीज़ों में प्रॉब्लम आएगी, तो वो चीज़ें नहीं मिल पाएंगी और बड़ी सक्सेस भी इनको तब तक नहीं मिल पाएगी जब तक सन इनका स्ट्रांग नहीं हो जाता। तो ये अभी है, पर एज छोटी है, यही मैं बार बार बोलूँगी, तो आने वाले टाइम पे हो सकता है दिक्कत दूर हो जाए। सैटर्न के नीचे आ, मैं देख रही हूँ एक खड़ी लाइन जो होती है वो है, तो अच्छा रहेगा। ये लाइन अगर आ गई है तो बहुत बढ़िया है। ऐसे लोग जो होते हैं वो अच्छा पैसा कमाते हैं, प्रॉपर्टी वगैरह भी अपनी लेते हैं, सब कुछ करते हैं। तो ये एक इंडिकेशन हमें यहाँ पे साफ दिख रही है। और सैटर्न पे कोई भी लाइन मुझे इनके नहीं दिख रही है, कोई साइन बनता हुआ नहीं दिख रहा है। ठीक है, ये वाली जो लाइन है ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, फेट लाइन है ये बाद में हम देखेंगे।
अब देख लेते हैं जुपिटर। तो जुपिटर इनका ठीक है, नॉर्मल है। जुपिटर फिंगर अच्छी है इनकी, बड़ी है, तो इनके अंदर लीडरशिप क्वालिटी रहेगी अच्छी। ये लीड मतलब अपने फ्रेंड सर्कल में ये ऐसे होंगे कि जो कि ज़्यादा लीड करते होंगे, मतलब ज़्यादा मतलब अपना वो दिखाते होंगे कि मेरी बात सुनो, मैं क्या कह रहा हूँ, वो वो उस पर ध्यान दो, मतलब इस तरह का इनका अपने फ्रेंड सर्कल में होता होगा। यही चीज़ अब आने वाले टाइम पे जैसे ये जॉब करेंगे आने वाले टाइम पे या बिजनेस करेंगे उसमें आ जाएगी। अभी फ़िलहाल एज 22 साल की है तो मैं इस तरह से ही एग्जांपल दूंगी, घर पे भी इनका दबदबा ज़रूर होगा, अपनी बात ये मनवाना जानते होंगे, तो इस तरह से है। और यहाँ पे एक ट्राइंगल बन रहा है जुपिटर पे जो दिखाता है हायर स्टडीज़ को, अच्छी क्वालिफिकेशन को, जो इन्होंने ज़रूर हासिल की होगी इस टाइम पे या फिर आगे आने वाले टाइम पे ज़रूर कर लेंगे। यहाँ रिंग ऑफ सोलोमन है, ऐसे लोग होते हैं पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में फेथ रखते हैं और साथ में अपने काम के लिए बहुत ज़्यादा सिंसियर रहते हैं, फेथफुल रहते हैं। अभी सिर्फ एक ही है ये लाइन, बहुत सारी होनी चाहिए तब बहुत अच्छा माना जाता है, लेकिन अभी एज वही आ गया 22 साल की है, तो अभी इतनी अगर आई है तो कोई नहीं, आने वाले टाइम पे और भी आ जाएंगी तो वो और अच्छी हो जाएंगी। होनी चाहिए ये लाइंस जुपिटर पे। उसके बाद हम देख रहे हैं कि एम्बिशन लाइन भी आ रही है, तो एम्बिशन लाइन अगर आ जाए तो वो बड़ी अच्छी होती है। ऐसे लोग एम्बिशियस होते हैं, अपने फ्यूचर को लेके काफ़ी सीरियस होते हैं, जो इनके अंदर भी इस वक्त चल रहा होगा ज़रूर। बाकी जुपिटर पे यहाँ इस मुझे जैसा लग रहा है कि एक स्क्वायर साइन बन रहा है, तो स्क्वायर साइन बनता है तो ऐसे लोग जो होते हैं वो अच्छा अच्छे से अपनी बात को समझा सकते हैं दूसरे को। ऐसे लोग जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं अपनी बात को, तो ये इनको भी अच्छे से एक्सप्लेन करना आती होगी। ये साइन हेल्प करता है उनको जो आने वाले टाइम पे टीचर या प्रोफेसर बनते हैं, मतलब इस प्रोफेशन में जाना चाहते हैं तो ये साइन उनको हेल्प करता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये टीचर या प्रोफेसर प्रोफेसर बनेंगे, मैं ऐसे बता रही हूँ कि मतलब ये साइन उनके लिए भी अच्छा होता है। अगर इन, मैंने नहीं पूछा, अभी आप कह रहे थे कि ऑयल का बिजनेस करना चाहते हैं आप, कुछ उस चीज़ में इनको स्टार्ट करना चाहते हैं, लेकिन अगर ऐसी कोई चीज़ है बिजनेस, ऐसा कोई मतलब है कि जिसमें दूसरे को समझाना हो, जैसे कोई टीचर बनना चाहता है, ट्यूटोरियल खोलना चाहता है, तो उसके लिए भी साइन अच्छा रहता है। तो ये इनका जुपिटर माउंट था। ठीक है, जुपिटर अच्छा है इनका, बहुत आ, मतलब ऐसा कुछ साइन मुझे नहीं दिखा, तो ये चीज़ है। बाकी थोड़ी बहुत जो क्रॉस साइन है ये रिलेशनशिप में भी प्रॉब्लम करा देता है, मतलब जैसे अपनी वाइफ के साथ थोड़ी आ, मतलब अनबन रहती है, लड़ाई झगड़े रहते हैं और डिससेटिस्फेक्शन रहती है, तो उस तरह से मतलब एक उसके भी चांसेस रहते हैं। बाकी इनका जो इनर और आउटर मार्स जो है दोनों बहुत बढ़िया हैं, ये एनर्जी काफ़ी ज़्यादा प्रोवाइड करते हैं बॉडी को, अगर अच्छे हों तो इम्यून सिस्टम अच्छा कर देते हैं, छोटी मोटी बीमारी से लड़ने की ताकत दे देते हैं बॉडी में, और अगर कोई बड़ी प्रॉब्लम आ जाए उसके साथ भी इंसान लड़ सकता है अगर आपका इनर और आउटर मार्स अच्छा हो। दिन में जो एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है हमारी बॉडी को वो ये अच्छे से प्रोवाइड करते हैं, और ऐसे लोग अगर लैंड से जुड़े हुए काम करते हैं तो उसमें भी इनको फ़ायदा ज़रूर मिलता है। ऐसे लोगों का जैसे काम रहता है, अगर ये उसमें चले जाएँ हैवी मशीनरीज वगैरह का जहाँ पे इस्तेमाल हो, ऐसा कोई बिजनेस अगर करेंगे तो उसमें भी फ़ायदा होता है। अगर ऐसे लोग रेलवेज़ में जाना चाहते हैं, उसमें जॉब करना चाहते हैं, मिल तो वहाँ पे भी जॉब मिल सकती है। तो इस तरह का और साथ में रियल एस्टेट हो गया, वहाँ पे भी इनको अच्छा मतलब फ़ायदा हो सकता है। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि ये कर सकते हैं, इनका ये वाला मार्स, ये दोनों जो मार्स हैं ये दिखा रहे हैं। अब इनका जो वीनस है वो बहुत ही बढ़िया है। इनके हाथ पे अगर सबसे अच्छा कोई माउंट मुझे लगा तो वो वीनस है। वीनस से जुड़े हुए कोई भी काम ये कर सकते हैं और जॉब भी कर सकते हैं। वीनस से जुड़ी, जैसे लग्जरी आइटम्स होती हैं उनसे जुड़े हुए। और इनके वीनस पे काफ़ी सारी खड़ी लाइंस हैं इस टाइम पे, तो ये कोई भी जब भी काम करेंगे तो उसमें इनको फल ज़रूर मिलेगा। जैसे ये अगर 22 साल के हैं, अगर ये पढ़ाई कर रहे हैं तो उसमें इनको मेहनत कर रहे हैं, अगर किसी भी कोई भी कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो उसमें इनको ज़रूर सक्सेस मिलेगी। ये लाइंस जो होती हैं फल देने वाली लाइंस होती हैं। इस टाइम पे ये कोई जॉब वगैरह अगर नहीं कर रहे हैं तो आ, मतलब आ, मैं यही कहूँगी कि अगर ये कोई नौकरी शुरू कर दें इस टाइम पे, अगर ये अर्न करना शुरू करना चाहते हैं तो ज़रूर इनको अच्छी जॉब मिलेगी और उसमें ये उनको सैलरी वगैरह भी अच्छी मिलेगी। ये लाइंस ये दिखा रही हैं। और वीनस से जुड़ा हुआ है अगर काम करते हैं, जैसे लग्जरी आइटम्स का होता है, आ, कोई ऐसी कंपनी ज्वाइन करते हैं जहाँ पे गाड़ी का हो या मोबाइल का हो या कोई टाइल वगैरह जैसे होती है उसका कोई काम है, तो उसमें इनको बहुत जल्दी नौकरी मिल जाएगी और अच्छी ये सैलरी भी वहाँ से ये ले पाएंगे। तो ये चीज़ मैं इनके हाथ पे देख रही हूँ। और आपने पूछा कि ये उसका बिज़नेस करना चाहते हैं जो कि सरसों के तेल का, तो तेल वगैरह जो होता है वो आता है ज़मीन से। तो हम देखते हैं कि हाँ, इनका जो मार्स है ये दोनों के दोनों मार्स अच्छे हैं और बाकी तेल है खाने की चीज़ जो कि जुपिटर देता है। जुपिटर इनका अच्छा है लेकिन माउंट बहुत बड़ा नहीं है। तो मैं इसमें थोड़ा डाउटफुल हूँ कि ये वो वाला बिज़नेस इनका चलेगा या नहीं चलेगा। और अगर इनको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है उस बिज़नेस में तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि माइंड लाइन बहुत लंबी है। तो इनको वही वाला ही काम शुरू करना है जिसमें इनको खुद का एक्सपीरियंस हो, कम से कम आठ से दस साल का एक्सपीरियंस हो, तो ही वो बिज़नेस अच्छा चल पाएगा शुरू करते ही, वरना उसमें आठ दस साल का टाइम इनको देना पड़ेगा। पहले ये एक्सपीरियंस लेंगे, उसके बाद ही इनको वो बिज़नेस जो है वो इनको फ़ायदा देना शुरू करेगा। तो ये चीज़ मैं देख रही हूँ। बाकी हाँ, अगर ये जॉब करते हैं तो वो इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मून भी इनका बढ़िया है, मून इनका ठीक है, अच्छा है, कोई भी बैड साइन मुझे नहीं नज़र आ रहा है। फेट लाइन भी मून से ही शुरू हो रही है तो अच्छा है। इनकी इमेजिनेशन पावर, इनकी इंट्यूशन पावर अच्छी रहेगी। मून इनको वो चीज़ें देगा और पॉजिटिव थिंकिंग रहेगी। तो ऐसे लोगों की सोच काफ़ी ज़्यादा क्लियर रहती है, कोई भी ज़्यादा कन्फ्यूजन वगैरह नहीं होती है उनके दिमाग में। तो ये चीज़ है। बाकी इनकी हम देख लेते हैं अब लाइंस को। तो ये मैंने इफेक्ट यूज़ किया एक्चुअल में, तभी ये ऐसा करके दिख रहा है आपको। तो अभी हम इनके लाइंस को देख लेते हैं। तो मेन लाइंस को देखने के लिए मैंने इफेक्ट हटा दिया है। तो मेन लाइंस में हार्ट लाइन इनकी पूरी की पूरी ऐसे करके जा रही है, तो यहाँ पे ख़त्म हो रही है। तो आप बहुत कैलकुलेटिव हो, आप ना ही दूसरे का हक मारोगे ना ही खुद का आप उसको लेने दोगे, आपके अंदर ये चीज़ है। तो ऐसे लोग पार्टनरशिप में अगर काम करें तो वो अच्छा रहता है, क्योंकि वो पार्टनर जो होता है वो उनका फ़ायदा नहीं उठा पाता है, क्योंकि वो उठाने नहीं देते हैं। तो इस तरह का आपका नेचर रहेगा। बाकी आपका ये जो हार्ट लाइन है, इसमें से लाइंस फॉल हो रही हैं जो दिखा रही हैं कि आपके रिलेशनशिप में थोड़े झगड़े वगड़े चलते रहेंगे, आपकी वाइफ के साथ आपकी अनबन रहेगी, छोटे मोटे झगड़े आपके चलते रहेंगे, लेकिन कोई भी डाइवोर्स का कनेक्शन ऐसा मुझे नहीं दिख रहा है। तो आप बाद में हम आपकी मैरिज लाइंस को भी देख लेंगे, उससे भी पता चलेगा। और हार्ट लाइन आपकी ठीक है, कुछ भी मुझे गड़बड़ नहीं नज़र आ रही है। आपकी माइंड लाइन जो है वो शुरू होती है यहाँ से और जाती है यहाँ तक, तो ये लंबी माइंड लाइन मानी जाएगी। तो आपका क्या करना है, आपको करनी है जॉब, ठीक है। अभी आपकी एज है बाईस साल, तो मैं यही सजेस्ट करूँगी अभी आप जॉब करो, आप जॉब में जाओ, आप कोई आइटम जो भी है, मैंने जैसे वीनस का बताया, उनमें से कोई आइटम चूज़ करके उसमें से, उसमें जॉब करो, आठ दस साल का एक्सपीरियंस लो, उसके बाद आप बिज़नेस में आओ। क्योंकि अगर आप पहले ही बिज़नेस में आ जाओगे बिना कोई एक्सपीरियंस लिए तो उसमें आपको लॉस होगा, क्योंकि आपको आठ दस साल का टाइम उस बिज़नेस को देना पड़ेगा। इतना लंबा टाइम बर्दाश्त कोई भी नहीं कर पाता है कि सिर्फ लॉस ही लॉस होता जाए, कोई फ़ायदा ना हो। ऐसे में कोई भी उस बिज़नेस को आधे रास्ते में ही छोड़ देगा, ठीक है। फिर कोई दूसरी आइटम पकड़ के स्टार्ट करेगा, फिर उसमें यही कंडीशन लागू होगी, तो फिर नहीं चलेगा। तो इसमें यही अच्छा रहेगा कि अभी एज छोटी है, अभी आप कोई ऐसी नौकरी करो जिसमें भी आप करना चाहते हो। वैसे तो आपका वीनस बढ़िया है, वो भी अच्छा है, मार्स के रिलेटेड जो मैंने काम बताया आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। तो जुपिटर भी आपका बढ़िया है, लेकिन बहुत बेस्ट नहीं है क्वालिटी का, मतलब जैसा कि होना चाहिए था उसके लिए नहीं है। ये दो चीज़ों के रिलेटेड आप बिजनेस कर सकते हो, कोई वाइट चीज़ को लेके भी आप बिजनेस कर सकते हो। तो ये मैंने आपको बता दिया कि आपको कौन-कौन से बिज़नेस में जाना चाहिए। तो ये अब जब आप एक्सपीरियंस ले लोगे तो फिर आप बिज़नेस स्टार्ट करो आठ दस साल की जॉब करने के बाद उस चीज़ का, तो फिर आपको वो फ़ायदा देगी, वरना आपको वो सब नुकसान बर्दाश्त करना पड़ेगा। तो ये मैंने आपको बता दिया। माइंड लाइन आपकी ठीक है, यहाँ तक डिस्टर्ब लग रही है। एज फोर्टी, ट्वेंटी फोर से लेके ट्वेंटी फाइव की एज तक डिस्टर्बेंस है आपकी माइंड लाइन में। आपको कन्फ्यूजन रहेगी चीज़ों को लेके और आ, मतलब बहुत आ, मतलब ऐसे रहेगा कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ, इस तरह से कन्फ्यूजन है। और ये जो एज इस वक्त आपकी जो चल रही है इसमें कुछ दिक्कत आ सकती है, कोई परेशानी आ सकती है, कुछ ऐसा हो सकता है जिससे आप परेशान हो जाओ या फिर हेल्थ इश्यूज भी आ सकते हैं। तो ये यहाँ तक मुझे ये चीज़ दिख रही है। उसके बाद जो आपकी माइंड लाइन है वो एकदम बढ़िया है, परफेक्ट है। उसके बाद जैसे ही आपकी एज ट्वेंटी फोर जैसे आप क्रॉस करोगे उसके बाद आप देखना आपकी मतलब कि ऐसा आपको फील होगा कि हाँ अब मैं काफ़ी अच्छे से क्लियरली सोच पा रहा हूँ और मैं डिसाइड कर पा रहा हूँ कि मुझे लाइफ में क्या करना है। तो मतलब फिर आपकी माइंड लाइन जो है वो बहुत बढ़िया कंडीशन में है। तो इस तरह के जो लोग होते हैं वो बहुत अच्छे से डिसीजंस ले पाते हैं, कोई भी रॉन्ग डिसीजन नहीं आप लोगे कहीं से भी। मुझे ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है कि उसके बाद ट्वेंटी फोर की एज के बाद आप कोई भी रॉन्ग डिसीजंस लोगे पैसे के मामले में, तो इस तरह का कुछ नहीं है। और आपकी माइंड लाइन बिल्कुल परफेक्ट जगह पे आके ख़त्म हो रही है। आप काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल भी होंगे और इमोशनल भी होंगे, ये दोनों चीज़ें आपके अंदर हैं। तो इस तरह के जो लोग होते हैं वो किसी भी सिचुएशन को हैंडल करना जानते हैं। मतलब कोई भी ऐसी सिचुएशन उनको तोड़ नहीं सकती है कि आप वो बोलें कि अब मैं हार गया, थक गया लाइफ से, ऐसा कुछ नहीं है। आप स्ट्रांग हो मेंटली काफ़ी ज़्यादा। और ये जो ब्रांच जा रही है माइंड लाइन के अंदर, ये दिखा रही है कि आप इस नेचर के हो कि अगर बहुत ज़्यादा खुशी आ जाए तो आप बहुत खुश हो जाते हो और अगर बहुत गुस्सा आ जाए तो वो आप गुस्से में भी बहुत ज़्यादा आ जाते हो। तो आपको उस चीज़ को थोड़ा कंट्रोल करना है। गुस्सा जो है वो अपने अंदर थोड़ा कंट्रोल करना है, क्योंकि ये गुस्सा आपके रिलेशंस ख़राब कर सकता है। ठीक है, उसके बाद आपकी माइंड लाइन को हमने देख लिया जो कि ठीक है, बढ़िया है। अब देखते हैं आपकी लाइफ लाइन को। लाइफ लाइन यहाँ से शुरू हुई, फिर ऐसे करके जा रही है। तो आपकी लाइफ लाइन अभी आप 22 इयर्स के हो तो अभी कुछ ना कुछ टेंशन प्रॉब्लम्स तो आपकी चलती रहेंगी। जब आप पहुँचोगे वही 24 की एज के बाद आपका सब बढ़िया हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। तो यहाँ पे आ, देख रही हूँ मैं कि कुछ प्रोग्रेस लाइन भी निकल रही हैं जिनको ऑफशूट्स बोलते हैं। ये वाला ऑफशूट निकला तो है पर ये जुपिटर की तरफ जा रहा है, तो आपका ऑफशूट जो है वो सीधा आना चाहिए। तो यहाँ पे जो एज रहेगी आपकी, एक मिनट मैं देख लेती हूँ इफेक्ट लगा के, क्योंकि आपने इंक नहीं लगाई तो अब मुझे इफेक्ट लगा के देखना पड़ेगा कि ये ऑफशूट है या फिर ऐसी एक लाइन है। तो मैंने बहुत सारी फ़ोटोग्राफ्स में जाके देखा, लेकिन क्लियरली मुझे कहीं पे भी नहीं दिख रहा है कि ये क्या चीज़ है। ऐसा लग रहा है कि एक लाइन है जो ऐसे करके जा रही है, तो मुझे जहाँ तक लग रहा है शायद ये ऑफशूट नहीं है। तभी मैं बोलती हूँ कि इंक लगा के फ़ोटोग्राफ्स भेजो ताकि मैं क्लियरली देख पाऊँ और अच्छे से प्रेडिक्ट कर पाऊँ। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो इंक लगाना जिनको बिल्कुल भी गवारा नहीं होता है, लेकिन मैं यही कहूँगी कि वो अपना नुकसान करवाते हैं, क्योंकि ऐसे मैं प्रेडिक्ट नहीं कर पाती हूँ कुछ भी। तो अगर इंक लग जाती तो फिर ये अच्छे से मुझे दिखता कि ये क्या है। तो अभी यहाँ पे जो ये ऑफशूट है ये बहुत क्लियरली दिख रहा है, जो कि एज दिखा रहा है 35 के अराउंड, जो कि यहाँ पे एक इनकी विश ज़रूर पूरी होगी। वो विश कोई भी हो सकती है, ये ऑफशूट शादी करवा सकता है या फिर अच्छी प्रोग्रेस या कोई विश पूरी करता है। एक्चुअल में इसका काम होता है कोई एक आपकी विश पूरी करना जो बहुत देर से आपको जो चीज़ चाहिए या बड़े ज़्यादा आप अंदर दिल से वो चीज़ चाहते हो कि हो जाए आपके साथ, वो वाली विश ये पूरी करता है। तो ये चीज़ होगी आपके साथ। और एक और चीज़ है जो कि मैंने देखा आपके लेफ़्ट हैंड पे भी है उसकी इंडिकेशन, एक बहुत हल्की सी, अभी फ़िलहाल हल्की है ये लाइन, हो सकता है आने वाले टाइम पे डार्क हो जाए। एक राहु लाइन ऐसे करके काट रही है और यहाँ पे एक बहुत बड़ा स्टार बना रही है। तो ये जो साइन होता है ये दिखाता है कि ऐसे लोग जो होते हैं उनको एक टाइम पे लाइफ में ऐसा आता है कि जब उनको एक बल्क में पैसा मिलता है, बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है, और वो राहु का दिया हुआ पैसा होता है। उस पैसे की ये प्रॉब्लम रहती है कि वो पैसा जा भी सकता है आपके हाथ से। जैसे बहुत सारा पैसा आया तो आपने इधर उधर खर्च करके उसको कुछ ही महीनों में बर्बाद कर दिया, ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है, मतलब पॉसिबिलिटी इसी चीज़ की रहती है। तो ये चीज़ आपके साथ भी हो सकती है। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा कि ऐसी कोई चीज़ आपके साथ लाइफ में कभी भी हो सकती है कि आपके पास बल्क में पैसा आए और वो चला भी जाए। ऐसा नहीं है कि हमेशा ही ऐसा होता है कि वो चला जाएगा। अगर उस पैसे को आपने ठीक से नहीं यूज़ किया या उसकी कदर नहीं की तो वो पैसा चला भी जाता है।
ये साइन अभी पूरी तरह से कम्प्लीटली यहाँ पे हल्की लाइन है, अब ये डार्क लाइन नहीं है, तो आने वाले टाइम पे डेफिनेटली ये डार्क हो जाएगी और फिर ये साइन अपना ज़रूर एक टाइम पे आके आपको रिजल्ट देगा। ये सेम चीज़ आपके लेफ्ट हैंड पे भी है, तो ये जब लेफ्ट हैंड पे भी एक चीज़ राइट पे जिसको आप यूज़ करते हो, जो आपका एक्टिव हैंड है वहाँ पे होती है और लेफ्ट पे भी आती है, तो उसका मतलब हंड्रेड परसेंट उस पर मोहर लगती है कि वो चीज़ आपके साथ डेफिनेटली होगी ही होगी। तो ये चीज़ है। बाकी आ, आपकी लाइफ लाइन ठीक है, कोई भी गड़बड़ नहीं है, कहीं से भी मुझे कुछ प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है। बस आप थोड़ी बहुत एक्सरसाइज वगैरह पे ध्यान दो, जिम वगैरह ज्वाइन करो, तो आपके जो अंदर लेजीनेस जो हल्की फुल्की है वो चली जाएगी, ठीक है। वैसे एनर्जी काफ़ी है आपकी बॉडी में, लेकिन हल्का सा लेजीनेस है आपके बॉडी में, आपको लेज़ी फील करते हो आप, तो आप जिम ज्वाइन करो या फिर आप वॉक करो या कोई भी एक्सरसाइज, कोई फिजिकल ऐसी कोई एक्सरसाइज कोई करो जिससे कि आप फ्रेश फील करो पूरा दिन, ठीक है। तो हम देख लेते हैं आपकी फेट लाइन को। फेट लाइन यहाँ से शुरू हो रही है और सीधा जा रही है ऐसे करके, और एक हल्का सा इंप्रेशन है। फेट लाइन आपकी बहुत अर्ली एज से शुरू हो रही है। आप जब 25 के हो जाओगे तो आपने अर्न करना शुरू कर देना है। 24, 25 की एज से आप ज़रूर अर्न करना शुरू कर दोगे और उसके बाद फिर आपका अच्छा चलेगा। यहाँ तक आपका इतना खास नहीं चलेगा। ये एज रहेगी आपकी थर्टी फाइव। थर्टी फाइव की एज तक आपका बहुत बढ़िया नहीं चलेगा। आएगा पैसा पर वो फिर खर्च भी हो जाएगा, या फिर जहाँ आप जॉब करोगे आपको बहुत अच्छी सैलरी, जिसको वो तो है ही है, जब शुरू शुरू में आप नौकरी करते हो, स्टार्ट करते हो अर्न करना, तो बहुत अच्छा आपको नहीं मिलता है। बड़े कम लोग होते हैं जिनका अच्छे से ही शुरू होता है, लेकिन आपका वैसा वाला नहीं रहेगा, आपका आहिस्ता आहिस्ता शुरू होगा, ठीक है। उसके बाद जब आपकी एज थर्टी फाइव हो जाएगी तो उसके बाद फिर बहुत बढ़िया चलेगा, ठीक है, फिर बहुत ही बढ़िया चलेगा। फिर आप सोचोगे कि हाँ अब मैंने कुछ आ, मतलब कि सेव करना शुरू कर दिया है, अब मेरी सैलरी अच्छी हो गई है, तो ये मतलब मेरा टाइम बहुत अच्छा जा रहा है, फिर आपको फील होगा। और वो फिफ्टी की एज तक चलेगा, ठीक है, फिफ्टी की एज तक ये सब चलेगा और उसके बाद फिर एक ओवरलैप आ रहा है। तो फिफ्टी की एज में आप जाके कुछ आप कुछ करोगे, या तो आप अपना अपनी जगह बदलोगे या फिर आप अपना काम बदलोगे, ठीक है। हो सकता है आप जॉब में ही रहो और उस फिफ्टी की एज में जब पहुंचो, फोर्टी एट की एज में आके आप बिजनेस के बारे में सोचो और आप बिजनेस शुरू करो उस एज में आके, ये चीज़ दिखा रहा है। और उसके बाद आपकी जो, जो लाइफ फेट लाइन की जो लास्ट वाला पार्ट है वो सन की तरफ मुड़ रहा है, तो आपका फॉरेन कनेक्शन भी रहेगा ज़रूर। फॉरेन कनेक्शन आपका रहेगा, हो सकता है आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कुछ करो या कुछ इस तरह का, या फिर आप फॉरेन जाके ही काम शुरू कर दो आने वाले टाइम पे, इस तरह का कुछ आपका रहेगा, क्योंकि आपकी जो फेट लाइन है वो मून माउंट से उठ रही है, तो आपको मल्टीनेशनल कंपनी में ही नौकरी करनी है, ठीक है।
ये आपका ध्यान आपको रखना है कि आपको अच्छी मतलब ये वाली ऐसी वाली जॉब ही करनी है जो कि फ़ॉरेन के साथ जिसका कनेक्शन हो, या फिर आपको इसी तरह का काम करना है जिसका फ़ॉरेन के साथ कनेक्शन हो। मून यही चीज़ दिखाता है। और ऐसे लोगों की शादी के बाद उनको वाइफ का सपोर्ट भी मिलता है, इन लॉज का भी सपोर्ट मिलता है। ठीक है, अब हम आ, देख लेते हैं आपकी मैरिज लाइंस को। आपके यहाँ पे दो इफेक्शन लाइंस हैं, तो ये वाली लाइन दिखा रही है, ये काफ़ी फीकी लग रही है मुझे इसमें इमेज में। एक्चुअल में ये इमेज साफ़ नहीं आई है आपकी, जो आप आपके पापा ने ये वाली आपकी इमेजेस जो भेजी हैं ये साफ़ नहीं है। तो यहाँ से मुझे दिख रहा है कि एक लाइन है जो कि शायद थोड़ी डीप होगी। तो ये जो लाइन है ये आपकी शादी करवा सकती है। ये एज आपकी रहेगी ट्वेंटी एट से थर्टी की एज तक आपकी शादी हो सकती है। और उसके बाद अगर वहाँ पे आप मिस कर गए तो आपकी शादी फिर थर्टी फाइव के बाद ही होगी। ठीक है, तो शादी जो आपकी होगी वो मुझे, और आपकी शादी में थोड़ी बहुत दिक्कत भी मुझे लग रही है, ऐसा लग रहा है कि हल्की फुल्की दिक्कत आएगी आपकी शादी होने में। तो बाकी यहाँ पे एक लाइन ऐसे करके जो काट रही है, ये मुझे देखना है कि कैसे काट रही है, क्योंकि इस तरह से जो लाइन काटती है वो अच्छी नहीं मानी जाती है। इसमें क्या होता है कि जो पार्टनर रहता है उसका एक्सीडेंट होने का या उसके साथ मिसहैप होने के चांसेस रहते हैं। तो ये चीज़ अगर हुई तो फिर आपके साथ भी वो हो सकती है। आ, मैं बोलूँगी आपके पापा को कि वो ए, आपके यहाँ की क्लियर इमेज भेजें मुझे, एकदम क्लियर। ये धुंधली आई है फ़ोटो एक्चुअल में, तभी ऐसी लग रही है। यहाँ पे धुंधला आ गया है और यहाँ पे क्लियर आ गया है, तो फोकस गलत हो गया कैमरे का, इस वजह से मैं देख नहीं पा रही हूँ। ये थी आपकी हैंड की एनालिसिस। आई होप ये आपको अच्छी लगी हो। मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye bye and take care.